अस्सलाम वालेकुम, नमस्ते दोस्तों। चलिए मैं आज ऐसी रेसिपी लाई हूँ कि बाज़ार से mungfali लाना भूल जाएंगे, घर पर ही भूनकर mungfali खाएंगे। तो वीडियो में बने रहिएगा। चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को subscribe करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा, वीडियो को स्किप मत करिएगा। आधा किलो ये mungfali है, कच्ची मूंगफली है, तो मट्टी जितना था उतना मैं धुल के साफ़ कर ली हूँ। mungfali को मैं हल्का सा पंखे के नीचे सुखा ली हूँ। अब इसे भूनने के लिए कढ़ाई रखेंगे, गर्म हो गया है कढ़ाई। एक चम्मच इसमें नमक डालेंगे। नमक को हम हल्का सा गर्म करेंगे। कभी-कभी क्या होता है दोस्तों, बालू नहीं मिलता है तो हम सब सोचते हैं कैसे घर पर भून कर खाएं mungfali का दाना। तो बालू नहीं है तो क्या हुआ, नमक डाल दीजिएगा। नमक में डाल के अच्छे से भूनिएगा। सबसे पहले नमक को गर्म कर लेना है, उसके बाद में कच्ची मूंगफली डाल के इसे भूनते रहना है। तीन से चार मिनट लगता है, ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। ये देखिए चार मिनट हो गया है, mungfali अच्छे से कलर आ गया है, भुन गया है। इसे हम नमक में से निकाल लेते हैं। तो है ना, mungfali का दाना भूनना भी बहुत आसान और बहुत इजी तरीके से ये भुन भी जाता है। और बाज़ार से या फिर बालू ढूंढने की ज़रूरत नहीं, घर पर नमक में इस तरह भून कर खाए, बहुत टेस्टी बनता है। इसी तरह नई नई वीडियो देखने के लिए चैनल को subscribe करें, वीडियो को लाइक करें। मिलते अगले वीडियो में।